Hello my all friends and my all lovely students. Friends, आज का साइंस का लेक्चर है Fundamental unit of life, ठीक है। इसका एक लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड है, क्लास नाइन के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या-क्या पढ़ा है वो हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। Fundamental unit of life क्या है? सेल है ना, क्या है? सेल। इसके बारे में हम पढ़ रहे हैं इस चैप्टर में। इसके बारे में काफ़ी कुछ जानकारी हमने हासिल की थी। और सेल क्या है? लैटिन वर्ड है, ठीक है। इसका हिंदी मीनिंग होता है छोटा कमरा, ठीक है, छोटा कमरा। ये सारी डिटेल में हमने बेसिक इसकी जो नॉलेज थी वो हमने गेन किया था प्रीवियस लेक्चर में। और उसके बाद, सॉरी क्या हो गया, ओके, उसके बाद कंपाउंड माइक्रोस्कोप, इसके बारे में जाना था हमने। Cells of an onion peel, इसके ऊपर पूरा एक्टिविटी करी थी हमने, ठीक है। उसके बाद और क्या पढ़ा था हमने? व्हाट आर दीज स्ट्रक्चर्स, ठीक है, कौन से स्ट्रक्चर्स, ये देखिए various cells from the human body, ये पूरा हमने देखा था, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आप लोग को प्रीवियस लेक्चर में कोई परेशानी नहीं आई होगी, सब समझ में आया होगा। अब हम देखेंगे Plasma membrane और cell membrane. यहाँ से आज हम पढ़ेंगे what is a cell made up of, what is the structural organisation of cell, यानी सेल किससे बनी है और सेल का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन क्या है, संरचनात्मक संरचना सेल की क्या है, उसके बारे में हम जानेंगे। फ्रेंड्स, इंग्लिश वर्ड्स के कुछ टिपिकल हिंदी आपको याद रखनी नहीं है, करना आपको question solve English to English में ही है, तो हर वर्ड का हिंदी मीनिंग मैं बता तो दे रही हूँ, बट उस पर आपको बस नॉलेज में रखना है, ज़्यादा फोकस नहीं करना है। आपको फोकस करना है इंग्लिश वर्ड पे, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, संरचनात्मक जो सेल की है संरचना, उसके बारे में हम जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। We saw above that the cell has special components called organelles, ठीक है। हमने इसके पहले देखा, इसके पहले हमने पढ़ा, जाना कि जो स्पेशल कंपोनेंट होता है सेल का उसे हम कहते हैं ऑर्गेनेल्स, यानी अगर इसको हिंदी में कहें तो कोशिकांग कहेंगे, ठीक है। और ये कैसे ऑर्गेनाइज होती है इसके बारे में हमने जाना था, और हमने स्टडी और एक सेल की स्टडी हम कर सकते हैं माइक्रोस्कोप से, ठीक है। We would come across three features, we If we study a cell, अगर हम सेल यानी कोई एक कोशिका है, मान लीजिए ये जैसे कोशिका है, एक कोशिका है, ठीक है, इसके बारे में हम स्टडी कर सकते हैं किससे, माइक्रोस्कोप से, ठीक है। जब हम स्टडी करेंगे तो हमें क्या, हमें दिखेगा उसमें थ्री फीचर्स, ठीक है, यानी सेल के थ्री फीचर्स हमें नज़र आएंगे हर सेल के, ठीक है, हर सेल के थ्री फीचर्स नज़र आएंगे। और वो थ्री फीचर्स कौन-कौन से होंगे देखते हैं। एवरी सेल यानी प्रत्येक सेल के three features, plasma membrane, nucleus and cytoplasm, ठीक है, यानी Plasma membrane इसकी हिंदी मीनिंग होगी कोशिका झिल्ली, न्यूक्लियस यानी क्या है केंद्रक, और साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य, ठीक है। और सारी activities, all activities inside the cell and जो आउटसाइड द सेल होती है, यानी इंट्रैक्शन जो सेल का होता है बाहरी इन्वायरमेंट से, वो सब पॉसिबल हो पाता है इसी फीचर्स की वजह से। वो कौन से फीचर्स हैं? Plasma membrane, न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म। ये जो थ्री फीचर्स हैं ये हर सेल में होते हैं, यानी एवरी सेल, एवरी सेल में ये थ्री फीचर्स होते हैं, थ्री क्वालिटी होते हैं, इसके तीन ये गुण हैं जिससे सारी एक्टिविटीज़ कंप्लीट होती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, आज हम पढ़ेंगे, आज का पूरा डिस्कशन होगा Plasma membrane और cell membrane पे, ठीक है। यानी जो प्लाज्मा झिल्ली है, जो कोशिका झिल्ली है, इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे कि ये है क्या, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। अगर ये फीचर सेल में है तो इसका कुछ इंपॉर्टेंस होगा, अगर आप में कोई क्वालिटी है, कोई गुण है तो उसका कुछ तो इंपॉर्टेंस होगा ना। चलिए देखते हैं Plasma membrane है क्या एक्चुअली। ये क्या है, आउटर मोस्ट लेयर है। प्लाज्मा जो मेम्ब्रेन है सेल की आउटर मोस्ट कवरिंग लेयर है, जो कि सेल को सेपरेट करती है एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से, यानी बाहर जो एनवायरनमेंट है, बाहर जो पर उससे क्या करती है, इसे सेपरेट करती है, अलग करती है, ठीक है। और Plasma membrane ही अलाउ करती है एंट्री, कोई भी सब्सटेंस, कोई भी मटेरियल है सेल के अंदर एंट्री करेगा या एग्जिट जाएगा या नहीं जाएगा, सेल के अंदर से बाहर, बाहर से अंदर जो भी मटेरियल इन एंड आउट होते रहते हैं वो उसकी परमिशन कौन देता है, Plasma membrane, ठीक है। It also prevents movement of some other materials, और ये कोई प्रिवेंट भी करती है सेल को कुछ मटेरियल से, यानी सभी, इसका सेंस क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि सभी मटेरियल्स को एंट्री नहीं होती है सेल में, ठीक है, सभी मटेरियल एंट्री इंटर नहीं कर सकते हैं सेल में, ठीक है, उस किस क्यों, Plasma membrane की वजह से, ठीक है, तभी तो प्रोटेक्ट हो पाएगा सेल, वरना जो भी सारे मटेरियल्स अगर अंदर जा सकते हैं तो फिर कोई प्रोटेक्शन ही नहीं हो सकता, फिर कोई मतलब नहीं है Plasma membrane का, है ना। चलिए आगे देखते हैं। Cell membrane को हम कहते हैं सिलेक्टिवली प्रीमेबल मेम्ब्रेन, ठीक है। Cell membrane को हम क्या कहते हैं, सिलेक्टिवली प्रीमेबल, यानी अगर इसको हिंदी में देखें तो वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली। आप लोग को हिंदी पे ध्यान नहीं देना है, आपको इंग्लिश ही इसका याद रखिए।
permeable membrane, ठीक है। अब इसका मूवमेंट कैसे होता है सब्सटेंस का, ठीक है। How does the movement of substances take place into the cell? Cell में जो पदार्थ है उसका मूवमेंट कैसे होता है? How do substances move out of the cell? Cell से बाहर कैसे जाता है कोई भी सब्सटेंस या सेल के अंदर कैसे आता है, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। ये है आपका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी पैराग्राफ में मिलेगा फ्रेंड्स। तो धैर्य बनाए रखिए और कंटिन्यूअस लेक्चर देखते रहिए, लेक्चर बीच में स्किप मत करिएगा आप लोग, ठीक है, क्योंकि पूरा लेक्चर देखेंगे तब आपको पूरा सही समझ में आएगा और मैं पूरे डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ मैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Some substance like carbon dioxide और oxygen can move across the cell membrane by a process called diffusion. यहाँ पे एक वर्ड आया है डिफ्यूजन, इसको कहते हैं विसरण, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? विसरण। और इसके बारे में आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ लिया है कि डिफ्यूजन एक्चुअली होता क्या है। कुछ, चलिए अच्छा इसके बारे में अभी बाद में देखेंगे, पहले ये जान लीजिए कुछ सब्सटेंस यानी कुछ जो पदार्थ हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया या ऑक्सीजन हो गया, ये मूव करते हैं सेल से अंदर से बाहर, बाहर से अंदर, ठीक है। और डिफ्यूज़न के बारे में प्रीवियस चैप्टर में आप लोगों ने पढ़ा ही है। डिफ्यूज़न क्या होता है? जो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ सब्सटेंस जाते हैं, ठीक है। यानी जो जहाँ पे दबाव अधिक होता है, जहाँ पे दबाव कम होता है, तो अधिक से कम की तरफ जो जाता है सब्सटेंस या कोई भी पदार्थ या कोई भी लिक्विड है, अगर प्रेशर जिधर ज़्यादा है और जिधर कम है तो प्रेशर जिधर ज़्यादा है उधर से फ्लो होगा कम की तरफ, ठीक है। ये स्पॉन्टेनियस मूवमेंट होता है सब्सटेंस का हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन रीजन की तरफ, ठीक है, यानी क्षेत्र की तरफ जिधर दबाव अधिक है। और अगर, अगर एक तरफ लेफ्ट साइड अगर प्रेशर ज़्यादा है और राइट साइड कम है तो इधर के जो मटेरियल है, जो सब्सटेंस है, वो राइट साइड की तरफ मूव करेंगे। समझ आया आप लोग को? ठीक है, चलिए समझ आ गया। मुझे पता है आप लोग बहुत जीनियस हैं, आप लोग को सब समझ में आता है। चलिए अब आगे देखते हैं। Sometime something similar to this happen in this cell, और कुछ ऐसा ही होता है इस सेल में, यानी कोशिका में भी ये जो डिफ्यूज़न है ना, इसी प्रोसेस के थ्रू जो सब्सटेंस है वो अंदर से बाहर बंद, बाहर से अंदर मूव करते हैं, ठीक है। और सी ओ टू का भी यही प्रोसेस है, सेल के अंदर जाने का और बाहर जाने का। In the cell CO2 accumulates in high concentration inside the cell. In the cell's external environment, the concentration of CO2 is low as compared. अब इस ये जो पूरी कहानी है मैं आप लोग को शॉर्ट में समझाती हूँ और आराम से प्यार से सुनिए आप लोग। देखिए ये जो पूरा यहाँ पे इतिहास लिखा हुआ है, पूरी हिस्ट्री है, उसका इन शॉर्ट क्या है कि जब CO2, ठीक है, CO2 cell के बाहर अधिक होता है इसका कंसंट्रेशन और सेल के अंदर CO2 का कंसंट्रेशन कम होता है, यानी जो दबाव है, जो प्रेशर है, जो सघनता है, जो भी लैंग्वेज आपको समझ आए वो समझ लीजिए। इधर अगर कंसंट्रेशन कम है तो जैसे ही मौका मिलता है CO2 को, दोनों, दोनों रीजन यानी बाहर और अंदर का कंसंट्रेशन क्या हो गया, डिसबैलेंस हो गया, स्पॉन्टेनियस हो गया, ठीक है। तो यहाँ से CO2 इधर कम है सेल में और बाहर ज़्यादा है, सॉरी थोड़ा सा रॉन्ग हो गया, वेट, हम्म, CO2 cell में कम है और सेल के बाहर CO2 ज़्यादा है, तो CO2 किधर जाएगा, सेल के अंदर तेजी से जाएगा, ठीक है। सेल के अंदर जो मात्रा जाएगी वो अधिक जाएगी CO2 की, और सेल से बाहर जो CO2 की मात्रा आएगी वो कम आएगी, ठीक है, क्योंकि जिधर प्रेशर ज़्यादा है उधर का सब्सटेंस अधिक स्पीड में फ्लो करता है कम की तरफ, ठीक है। ठीक इसी तरीके से O2 के साथ होता है, यानी अगर O2 कम है, O2 मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे भी O2 को ज़्यादा ले लेते हैं, अगर मान लीजिए O2 यानी ऑक्सीजन सेल के अंदर क्या है, कम है और सेल के बाहर ज़्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि डिफ्यूज़न का जो प्रोसेस है वो क्या है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन, यानी O2 उस बहुत तेज़ी से यानी अधिक मात्रा में सेल के अंदर जाएगा और निकलेगा कम। और अगर यही ठीक उल्टा हो जाए, सेल में O2 की मात्रा ज़्यादा हो और सेल के बाहर O2 की मात्रा कम हो, तो क्या होगा, सेल से ऑक्सीजन ज़्यादा बाहर आएगी और बाहर से ऑक्सीजन कम सेल में जाएगी, ठीक है। आप लोग को समझ में आ गया, ये जो पूरी हिस्ट्री लिखी हुई है ये यही है, ठीक है। Important role in gases, thus diffusion plays an important role in gases exchange between the cells as well as the cell and its external environment. इसे आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब यहाँ पे ये इस प्रकार यहाँ पे हमें समझ में आ ही गया, ये पूरी राम कहानी जब हमने देखा, ये पूरी स्टोरी, तो हमें समझ में ये तो आ ही गया कि डिफ्यूज़न का कितना बड़ा रोल प्ले करता है डिफ्यूज़न, यानी जो विसरण है, जो डिफ्यूज़न प्रोसेस है, डिफ्यूज़न क्या है, एक प्रोसेस है, प्रोसेस एक प्रोसेस है, वो क्या प्रोसेस है, हाई रीजन से लो रीजन, इसका कितना इम्पोर्टेंट रोल है ये हमें इस प्रोसेस से समझ में आ गया। गैसेस का जो एक्सचेंज होता है सेल में, सेल बाहर से अंदर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में, इसमें इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है डिफ्यूज़न यानी विसरण, ठीक है।
ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन बन सकता है कि सेल में डिफ्यूज़न का रोल क्या है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। इसमें गैसेस जो एक्सचेंज होती है, यानी गैसों का जो आदान प्रदान होता है सेल और बाहरी एनवायरनमेंट के बीच में, वो डिफ्यूज़न के प्रोसेस से ही होता है। ठीक है माय डियर चिल्ड्रन, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और हाँ, जितना मैं बता रही हूँ उसे ध्यान से सुनिए। इसमें कोई भी क्वेश्चन है, कहीं भी कोई प्रॉब्लम आए आप मुझसे पूछ सकते हैं, लेकिन मेरी नाक मत कटाइएगा कि हाँ ये चीज़ समझ कोई कोई क्वेश्चन कर दे तो आप वहाँ पे बता ना पाए। ठीक है, वैसे तो आप लोग बहुत जीनियस हैं। अब चलिए देखते हैं आगे। आगे पढ़ने का मन है कि नहीं है? नहीं है? ओके, तो आज हम लेक्चर यहीं पे स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे वाटर कैसे फॉलो करता है डिफ्यूज़न के रूल्स को, लॉ को। ठीक है, क्योंकि वाटर भी फॉलो करता है डिफ्यूज़न को, यानी विसरण को। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे। और हाँ, इम्पॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं जिसे आप लोग जान लीजिए। ठीक है, इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स क्या होती हैं? जो Plasma membrane है, पॉइंट वन, ध्यान से सुनिए, Plasma membrane है वो बहुत ही लचीली होती है। ठीक है, और इसमें कार्बनिक, ये किससे बनी होती है? कार्बनिक अणु से, यानी लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। ठीक है, बहुत ही लचीली होती है, लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। इसकी जो रचना है इसे हम केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं, यानी जो आपके जो प्लाज्मा झिल्ली है इसकी जो रचना है इसे हम ओनली इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं। पॉइंट नोट करिए, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं, केवल वर्ड यूज हुआ है ओनली। ठीक है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for listening me. And हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना मत भूलिएगा। मैं इतने प्यार से और इतने इजी वे में आप लोग को पढ़ा रही हूँ, तो एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। और फ्रेंड्स, आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत करिए, थोड़ा लेट हुआ, एक दो दिन लेक्चर नहीं मिला, उसके लिए so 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 sorry, but आपका सिलेबस पीछे नहीं होगा, सिलेबस मैं कंप्लीट करूँगी एनी हाउ. ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि जैसे ही वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपको मिले। लाइफ में खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। Bye bye, have a good day.